नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिस्ट्री 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा Arvind bhaskar की पुस्तक वस्तुनिष्ठ विश्व इतिहास के नए एडिशन का। इसका पुराना एडिशन काफ़ी पॉपुलर रहा था। इसका एक कारण तो ये है कि वस्तुनिष्ठ विश्व इतिहास के लिए पुस्तकों की मार्केट में बहुत कमी है, ऐसी पुस्तकें मिलती नहीं है और दूसरी इनकी पुस्तक आती भी अच्छी है। अभी इसका नया एडिशन आया है और इसमें मैंने देखा कि पुराने एडिशन की तुलना में काफ़ी सारे नए क्वेश्चन जोड़ दिए गए हैं। प्राइस की बात करें तो इसका वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ प्राइस है। अमेजोन पर वन सेवेंटी दे रखा है, लेकिन वहाँ पर डिलीवरी चार्जेस सिक्सटी फाइव रुपीज़ दे रखे हैं। तो यदि आप वहाँ से बुक खरीदेंगे तो आपको दो सौ पैंतीस रुपये के लगभग ये बुक पड़ेगी। हालांकि हो सकता है आपका जो डिलीवरी स्टेशन है, आपका जो एड्रेस है वो पास का हो तो आपको कम चार्जेस भी दिखा सकता है। यदि आपको ऑनलाइन लेना है तो मैं अमेजोन का लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप बुक को खरीद सकते हैं। अब ये किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये तो लेखक ने शुरुआत में ही बता दिया है। स्कूल व्याख्याता, असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रधानाध्यापक, द्वितीय श्रेणी अध्यापक जैसे कई एग्जाम्स के लिए जो कि यहाँ पर दिया गया है। तो वस्तुनिष्ठ विश्व इतिहास के लिए खासतौर से मैं बात करूं हिंदी मीडियम में, तो इसके टक्कर की अन्य कोई भी बुक मार्केट में उपलब्ध नहीं है। आप बार बार प्रयास करने के बावजूद भी इससे बेहतर बुक खोज नहीं पाएंगे, क्योंकि वैसे ही पुस्तकें कम हैं और बेहतर तो कहेंगे तो निश्चित रूप से Arvind bhaskar की पुस्तक का ही नाम आता है। अब इसमें आपको विषय सूची दिखा दूं तो सबसे पहले देखिए ये ये टॉपिक जानबूझ के क्योंकि राजस्थान फर्स्ट ग्रेड में आते हैं इसलिए दिए गए हैं, और उसके बाद के जो टॉपिक हैं वो सभी एग्जाम्स में आते हैं, चाहे वो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हो, चाहे जो केंद्रीय विद्यालय का pgt का एग्जाम हो, या अन्य जो स्टेट सिविल सर्विसेज हैं उनमें भी इस प्रकार के टॉपिक्स से क्वेश्चन आते हैं, तो उनको सबको शामिल करने का प्रयास किया गया है। तो आप यहाँ पर टॉपिक देख सकते हैं, जो भी world history के टॉपिक यहाँ पर दिए गए हैं उनको आप आसानी से देख सकते हैं कि इसमें क्या-क्या कवर किया गया है। हर टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए हैं, न सिर्फ पिछले एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन दिए गए हैं बल्कि और भी अन्य क्वेश्चन भी इसमें ऐड किए गए हैं। देखिए यहाँ पर आप यदि देखेंगे तो यहाँ पर आपको पुराने एग्जाम्स के क्वेश्चन दिए जाएंगे, तो आपको पुराने एग्जाम्स के क्वेश्चन दिखेंगे। हर क्वेश्चन के ब्रैकेट में लिखा गया है कि वह कौन से एग्जाम में आया है। जहां तक व्याख्या का प्रश्न है तो मैं कहूंगा कि व्याख्याएं बहुत कम दे रखी हैं। जैसे आप यहां देखेंगे पहले और दूसरे पेज में किसी भी प्रश्न की व्याख्या नहीं दी गई है, उत्तर की व्याख्या नहीं की गई है, और यहां दूसरे पेज में देखेंगे तो आपको दो प्रश्नों के उत्तरों की व्याख्या की गई है। तो जिस प्रकार की आप पुस्तकें पढ़ते हैं इतिहास, भारतीय इतिहास के लिए, उस प्रकार से व्याख्याएं उपलब्ध नहीं हैं। ये देखिए आप, यहाँ कई प्रश्नों की बहुत अच्छी व्याख्या दे रखी है, लेकिन व्याख्या कम दे रखी है। व्याख्या में कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा विवरण दे रखा है, लेकिन बहुत से कम प्रश्नों की व्याख्या दे रखी है। और कई प्रश्न ऐसे भी हैं जिनकी व्याख्या की जरूरत नहीं होती, वो भी निश्चित रूप से बात मैं समझता हूँ, ये आप देख सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि व्याख्याएं कम हैं। तो ये इसका पहला टॉपिक दे रखा है। फिर उसके बाद के कुछ टॉपिक्स यदि मैं आपको दिखाऊं, जैसे यहाँ पर मेसोपोटामिया की सभ्यता का विवरण दे रखा है, और उसके बाद में ये देखिए धर्मों का तुलनात्मक अध्ययन नामक नेट की परीक्षा के प्रश्न पत्र से भी कुछ यहाँ पर लिए गए हैं। देखिए आप, दो तीन चैप्टर्स में ऐसा दे रखा है, जो भी धर्म वाले चैप्टर हैं, इस्लाम, ईसाई, उनके बारे में। ये इस्लाम का उदय और विस्तार वाला टॉपिक है। और जो सामान्य टॉपिक जैसे औद्योगिक क्रांति के बारे में बात करें तो ये औद्योगिक क्रांति का टॉपिक है। आप देख सकते हैं प्रश्नों का स्तर कैसा है, चाहे वो कहीं की pgt में आए हो या कहीं पर असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में आए हो, उन सभी क्वेश्चंस को शामिल किया गया है। इसके अलावा भी RPSC, RAS, UPPSC जो भी एग्जाम्स के क्वेश्चन हैं उनको शामिल किया गया है। जैसे यहाँ इस पेज पर आप देखेंगे तो आपको पिछले एग्जाम्स के क्वेश्चन दिखेंगे और उसके बाद में अलग से भी क्वेश्चन दिखेंगे। जैसे मैं राइट पेज में दिखाऊँ आपको, यहाँ पर अलग से क्वेश्चन दिए गए हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये उन्हीं प्रश्नों का संग्रह है जो कि एग्जाम्स में आए हैं, ऐसे भी क्वेश्चन दिए गए हैं जो एग्जाम्स में आए नहीं हैं लेकिन आने की संभावना बनती है। तो ये सारा कुछ इसमें दिया गया है। बुक अच्छी है और निश्चित रूप से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम में जहाँ पर विश्व इतिहास पूछा जाता है उसके लिए एक अच्छी चॉइस ये आपके लिए हो सकती है और इससे बेहतर चॉइस मार्केट में उपलब्ध है भी नहीं। तो ये था मेरा रिव्यू Arvind bhaskar की पुस्तक वस्तुनिष्ठ विश्व इतिहास का। मेरी राय में एक अच्छी बुक है। यदि आप फर्स्ट ग्रेड राजस्थान के लिए या pgt केंद्रीय विद्यालय के लिए या असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आप इस पुस्तक को पढ़ सकते हैं। धन्यवाद।